इस लेक्चर में हम Naga Issue के बारे में डिस्कस करेंगे, इसकी हिस्ट्री क्या है, बैकग्राउंड क्या है और प्रेजेंटली क्या सिचुएशन है, इसके बारे में डिस्कस करेंगे, जो Prelims और mains दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, खासकर mains के लिए, क्योंकि आप 10 साल के पेपर देखोगे जीएस के mains के तो आपको पता चलेगा 3 से 4 बार डायरेक्टली इनडायरेक्टली इसको पूछा है इसके बारे में, क्योंकि ये अक्सर न्यूज में रहता है ये, ये इशू। ये इशू बहुत ही पुराना इशू है। इसमें क्या है, जो हमारा हिंदुस्तान है, ये वाला नॉर्थ ईस्ट का इलाका है जो नागालैंड का है, कुछ लोग नागालैंड में रहते हैं जिनको नागा ट्राइब बोलते हैं, नागा ट्राइब, नागाज बोलते हैं, नागाज, क्योंकि प्लूरल फॉर्म एस लगा दिया, प्लूरल फॉर्म में हो गया बहुवचन में, क्योंकि इसमें एक ही ट्राइब नहीं है नागाज में, बहुत सारी ट्राइब है, उनको नागाज बोलते हैं। बहुत सारी ट्राइब जैसे हिंदू मुस्लिम है, एक धर्म है, इनके अंदर डिफरेंट डिफरेंट कास्ट हैं। ऐसी नागा एक एथनिक ग्रुप है, ये अलग ही कल्चर है इसकी। यहाँ पे स्टूल ट्राइब के लोग रहते हैं, उन बहुत सारी मेजर ट्राइब है, उनको मिला के बोलते हैं नागाज। तो ये चाहते हैं अलग से सॉवरेन स्टेट बने, सॉवरेन स्टेट बने और ये अलग से इनका कॉन्स्टिट्यूशन हो, अलग से इनका झंडा हो, अलग से इनका स्टेट हो, ये चाहते हैं ये इंडियन गवर्नमेंट से। मतलब इन्हें चाहिए कि ये खुद के लोग खुद बना सकें, खुद की पार्लियामेंट हो इनकी, ये चाहते हैं। ये कुछ असम, नागालैंड का इलाका, मणिपुर का, अरुणाचल प्रदेश और म्यांमार का भी, इस एरिया को मिला के ग्रेटर नागालिम स्टेट का नाम देना चाहते हैं ये। तो यहाँ पे कुछ ग्रुप बने हुए हैं। अभी रिसेंटली इसलिए न्यूज में आया क्योंकि जो नागालैंड की गवर्नमेंट है, नागालैंड सरकार, उसने बहुत सारे यहाँ पे नागा पॉलिटिकल ग्रुप हैं उनको अपील की है, उनसे अपील की है कि, और यहाँ पे जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप हैं उनसे अपील की है कि भाई साहब आप आओ, एक साथ बैठते हैं, कोऑपरेट करते हैं और यहाँ पे यूनिटी बनाते हैं, सुलह करते हैं, रिकंसिलेशन और पीस एस्टेब्लिश करते हैं इस रीजन में, शांति लाते हैं। क्योंकि ये लोग क्या है, यहाँ पे जो आर्म फोर्स है इस वाले इलाके में जो आर्म फोर्स है हमारी असम राइफल है, असम राइफल यहाँ पे बॉर्डर पे तैनात है भाई साहब, असम राइफल पैरामिलिट्री फोर्स बोलते हैं, यहाँ पे रक्षा करती है। तो इनके जवानों को मार देते हैं ये अपनी डिमांड पूरी करने के लिए कि हमारी डिमांड पूरी करो वरना हम इंसर्जेंसी करेंगे, घुसपैठ करेंगे, यहाँ पे जवानों को मारेंगे। तो इस तरह से अपनी डिमांड करते हैं कुछ एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप। तो ये यहाँ पे क्या है, जैसे आपका ये असम राइफल ऐसी है जैसे यहाँ पे पाकिस्तान के बॉर्डर पे बीएसएफ लगाई हुई है हमने, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स, मतलब कुछ सैनिक भर्ती किए हुए हैं जिसका नाम रखा हुआ है बीएसएफ। ऐसे ही चाइना के बॉर्डर पे आईटीबीपी तैनात है, इंडो तिब्बतन बॉर्डर फोर्स। इसी तरह से नेपाल और भूटान के बॉर्डर पे कौन सी है, एसएसबी, सशस्त्र सीमा बल। तो ये कुछ अलग-अलग से फोर्स बनाई हुई है इंडियन गवर्नमेंट ने, जो तैनात रहती हैं बॉर्डर एरियाज पर रक्षा करती हैं। तो यहाँ पे जो ये नागा ग्रुप है, जो असम राइफल है, उसको परेशान करती हैं भाई साहब ये, और डिमांड रखती हैं जहाँ पे नागालैंड जो है इसकी सरकार है, इसके कुछ ऑफिसर मार देना, पुलिस को मार देना, इस तरह से डिमांड रखता है। ये जो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप है इसका मतलब है गरम दल। जैसे आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा ना, दो तरह के नेता होते थे, मॉडरेट ग्रुप, एक तो मॉडरेट ग्रुप जिन्हें बोलते थे नरम दल के नेता, मॉडरेट ग्रुप, जैसे गांधी जी, नेहरू जी, ये आते थे इसमें। और होते थे एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप, यानी कि गरम दल के नेता जो छीन के लेना चाहते थे। ये पीसफुली, पीसफुली कॉन्स्टिट्यूशन के बेस पे अपनी डिमांड रखते थे और तब आज़ादी लेना चाहते थे। लेकिन एक्सट्रीमिस्ट चाहते थे कि भाई साहब ये हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है आज़ादी, जैसा तिलक ने बोला था। तो ये लाल बाल पाल तिन, ये फेमस एक्सट्रीमिस्ट ये नेता जाने जाते थे, लीडर्स। तो इसी तरह से ये हैं, ये चाहते हैं कि हम छीन के लेंगे, अगर हमें नहीं दिया जाएगा तो एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप, तो ये डिमांड रखते हैं। अभी इन्हीं को बुलाया सबको साथ में पीस प्रोसेस के लिए बात करने के लिए। ये लगभग सेंट्रल गवर्नमेंट और यहाँ की जो स्टेट गवर्नमेंट और यहाँ के जो ग्रुप हैं, एक्सट्रीमिस्ट ग्रुप हैं, नागाज के यहाँ पे ग्रुप बने हुए हैं, तीस साल से ये डिले चल रहा है, तीस साल से भी ज़्यादा से डिले चल रहा है। लेकिन ये हिस्ट्री से, हिस्ट्री से ही चल रहा है, जब अंग्रेजों का राज था तब से ये इशू चल रहा है। लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट पीस एस्टेब्लिश करना चाहती है, यहाँ पे तेईस साल से भी ज़्यादा हो गए हैं, लेकिन अभी तक कोई यहाँ पे डिसीजन आया नहीं है, फाइनल कंक्लूजन कोई निकला नहीं है। तो ये नागाज कौन है पहले तो ये जानते हैं। नागाज यहाँ पे हिली पीपल हैं, पहाड़ों पे लोग रहते हैं और इनकी जो जनसंख्या है पॉपुलेशन 2.5 मिलियन है। एक मिलियन में 10 लाख होता है, 10 लाख से मतलब इसे गुना कर देंगे तो 25 लाख पीपल है यहाँ पे जो रहते हैं। उनमें से 1.8 मिलियन मतलब 18 लाख यहाँ पे नागालैंड में रहते हैं, 0.6 मिलियन 6 लाख यहाँ पे मणिपुर में, 0.1 मिलियन यहाँ पे लगभग 1 लाख अरुणाचल प्रदेश में लोग रहते हैं। और आसपास के यहाँ पे असम और बर्मा का जो इलाका है, बर्मा म्यांमार का ही नाम था पहले, म्यांमार जो कंट्री है, तो यहाँ के असम और बर्मा के बीच में, ये जो असम है और बर्मा के बीच में इस वाले इलाके में ये नागाज ग्रुप रहते हैं। ये डिमांड करते हैं भाई साहब सेपरेट स्टेट का, सॉवरेन स्टेट का। यहाँ पे रिमोट और माउंटेनियस रीजन में रहते हैं। रिमोट एरियाज उन्हें बोलते हैं दूर दराज के इलाके, जैसे माउंटेनियस एरिया जहाँ पे कम्युनिकेशन की फैसिलिटी नहीं है, रेड रेल रो, रोडवेज नहीं बने हुए हैं, तो ऐसे दूर दराज के इलाके, जंगल वगैरह, इनको रिमोट एरियाज बोलते हैं। और माउंटेनियस रीजन आप जानते हो, हिली एरियाज, पहाड़ी इलाके। तो ये यहाँ पे जो है नागा ग्रुप, ये बर्मा में भी रहते हैं, जो बर्मा का इलाका है कुछ यहाँ पे भी, यहाँ पे भी रहते हैं। तो ये डिमांड करते हैं कि इस एरिया को मिला के बनाया जाए इनके लिए अलग से सॉवरेन स्टेट। तो ये नागा याद रखना है कि एक तो सिंगल ट्राइब नहीं है, ये सिंगल ट्राइब नहीं है कि एक नागा ट्राइब है, जनजाति के लोग हो गए, नहीं, इनमें बहुत सारे लोग हैं जो नागालैंड और नेबरिंग स्टेट है यहाँ पे आसपास के इलाके, असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, इनमें बहुत सारी ट्राइब रहती हैं जिनको मिला के बोलते हैं। और ये नागाज इंडो मंगोलॉइड फैमिली से बिलोंग करते हैं। इंडो मंगोलॉइड का मतलब ये है जैसे हमारे इंडिया में जो रहते हैं डिफरेंट डिफरेंट रेस के लोग रहते हैं, जैसे नॉर्थ इंडिया में आर्यन लोग रहते हैं, आर्यन कैटेगरी के, आर्यन फैमिली के, या कुछ निग्रिटो रहते हैं, निग्रिटो वो हैं जो अफ्रीका से आए थे, निग्रिटो, निग्रिटो लोग रहते हैं यहाँ पे। और कुछ रहते हैं मान लो ऑस्ट्रोइड, ऑस्ट्रोइड फैमिली से। ऐसे ये जो इंडो मंगोलॉइड फैमिली है मतलब इंडिया में रहते हैं, लेकिन ये मंगोल, मंगोलिया से बिलोंग करते हैं इनकी ट्राइब। मंगोलिया आप सब लोग जानते हो, ये वर्ल्ड मैप है, और ये है भाई साहब अपना हिंदुस्तान, इधर चाइना, इधर ये मंगोलिया कंट्री। तो ऐसा माना जाता है कि ये जो मंगोलिया फैमिली से बिलोंग करते हैं, मंगोलिया से यहाँ पे आए थे, क्योंकि आपको पता होगा मंगोलिया से चंगेज खान था और यहीं से इस आसपास के इलाके से वो बाबर बिलोंग करता था। बाबर, क्योंकि बाबर दो, एक बाप अलग फैमिली से बिलोंग करता था और माँ अलग फैमिली से बिलोंग करती थी, मतलब इसके दो फैमिली से बिलोंग करता था बाबर, जो आया था हमारे इंडिया पे मुगल साम्राज्य जिसने सेटअप किया था। तो ऐसा माना जाता है कुछ लोग यहाँ से आए थे, तो ये इंडो मंगोलॉइड फैमिली से ही बिलोंग करते हैं। अब इसमें जो नागा है ना, 19 मेजर नागा ट्राइब है, बहुत सारी ट्राइब है, लेकिन जो मेजर ट्राइब है वो 19 है। ये आपको याद करने की तो वैसे ज़रूरत नहीं है, लेकिन बस इतना जान लो, एक बार रिवाइज कर लो कि इससे ये पता लग जाएगा कि ये सारी जो ट्राइब हैं ये नॉर्थ ईस्ट साइड में रहती हैं। जैसे अगर मैच द फॉलोइंग में UPSC पूछता है कि ट्राइब के बारे में, मैच द फॉलोइंग में पूछता है कि ये कहाँ पे स्टेट दे देगा, तो आपको इस तरह का मतलब थोड़ा वो रहेगा, थोड़ा आपको मतलब आइडिया रहेगा कि ये नॉर्थ ईस्ट एरिया से हैं। तो नॉर्थ ईस्ट एरिया से रहेंगे तो आप लगा दोगे कि नॉर्थ ईस्ट में कोई स्टेट है। अगर मान लो चारों के चारों दे दिए तो फिर तो आप ऑप्शन चारों चारों ऑप्शन दे दिए नॉर्थ ईस्ट से, तो लगाना बहुत ही मुश्किल है। लेकिन जनरली ऐसा होता है, डिफरेंट डिफरेंट एरियाज से देते हैं स्टेट मैच द फॉलोइंग में। तो आप ये देख सकते हो, ओज है यहाँ पे, ओज, ये ओज अंगामीज, ये अरुणाचल प्रदेश में रहती है प्रजाति। चैंग्स है, चैकसेंग है, काबू है। ये जो एस लगा हुआ है ना, ये प्लूरल फॉर्म में बना हुआ है, है तो ए ओ, ओ प्रजाति का नाम, शेड्यूल ट्राइब है जो अनुसूचित जनजाति, तो ये अनुसूचित जनजाति में आती है ओ, ये प्लूरल फॉर्म में बहुवचन में लिखी हुई है सारी। कचारी, खान मंगा, कोयक, ये कोंकियक, कुकी, लोथा, माओ, मिकीर, फोम, रेंगमा, संगतम, सेमा, तांखलुक और येम चुमगर और जिलियांग, ये 19 मेजर ट्राइब है जो नागा में आती हैं। और अब ये, ये चाहते हैं, देखो ये वाला जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये वाले एरिया को चाहते हैं, कुछ अरुणाचल प्रदेश, कुछ असम, कुछ नागालैंड, मणिपुर और ये आपका म्यांमार का इलाका, इसको मिलाकर बोलते हैं ये ग्रेटर नागालिम, ग्रेटर नागालिम की डिमांड करते हैं ये। तो बैकग्राउंड समझते हैं कि ये स्टार्ट हुआ कहाँ से इशू। नागा इंसर्जेंसी है जो, इंसर्जेंसी का मतलब है वो था घुसपैठ करना, घुसपैठ करना कि बॉर्डर इलाके में ज़बरदस्ती घुसपैठ करते हैं, वहाँ पे गवर्नमेंट ने रोक लगाई होती है लेकिन घुसपैठ करते हैं, वहाँ पे जो पुलिस है, आर्म फोर्स या सिविल जो लोग हैं उनको नुकसान पहुँचाते हैं, मारते हैं। ये हो गई इंसर्जेंसी। तो डिफरेंट डिफरेंट बॉर्डर है हमारे इंडिया के, उन पे डिफरेंट डिफरेंट बॉर्डर पे इंसर्जेंसी होती रहती है। पाकिस्तान बॉर्डर पे भी होती रहती है, चाइना बॉर्डर पे भी होती रहती है। तो यहाँ भी ये लोग करते हैं। नागा हिल्स है जो यहाँ पे, ये पार्ट बना ब्रिटिश गवर्नमेंट का। आप सबको पता है ब्रिटिश के गुलाम रहा था इंडिया। तो 1881 में नागा हिल्स का अलग से राजा हुआ करता था। ये असम में ही थी नागा हिल्स, नागा हिल्स असम का पार्ट हुआ करता था, लेकिन उस टाइम पे ये फिर ब्रिटिश गवर्नमेंट का पार्ट बन गया। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इस पर कब्जा कर लिया। कब? 1881 में, 1881 में।
इसके बाद क्या हुआ, यहाँ पे जो नागा ट्राइब के जो लोग रहते थे अनुसूचित जनजाति के, अब इनको अच्छा नहीं लगा कि ब्रिटिश गवर्नमेंट ने इनकी ऑटोनॉमी छीन ली। पहले यहाँ अपने डिसीजन लिया करता था, राजा वगैरह रहते थे, ट्राइब लोग रहते थे। तो यहाँ पे क्या हुआ, उसके बाद 1918 में, मतलब 1918 में, 1918 में यहाँ पे एक ग्रुप बना लिया लोगों ने मिलके, जिस ग्रुप का नाम रखा नागा क्लब। नागा क्लब का फॉर्मेशन हो गया 1918 में। उसके बाद क्या हुआ, ये क्लब ने एक तरह से नागा नेशनलिज्म की सेंस अराउज की, मतलब लोगों में राष्ट्रवाद की भावना को जन्म दिया। जैसे भाई साहब नेशनलिज्म का क्या मतलब है, कैसे डिफाइन करोगे एक वर्ड में, इसी के कहोगे आप फीलिंग ऑफ वननेस। नेशनलिज्म का मतलब क्या है, feeling of oneness for nation, मतलब एकता की भावना राष्ट्र के लिए। तो इनकी एकता की भावना किसके लिए थी, नागा नेशनलिज्म के लिए। नागा अलग से राष्ट्र ये अपना चाहते थे ब्रिटिश गवर्नमेंट से कि हमें नहीं चाहिए आपका राज, अलग से चाहते थे। तो इनमें नेशनलिज्म की भावना जगी। फिर इसके बाद जो ये नागा क्लब बनाया था, इसी का नाम चेंज कर दिया गया। 1946 में ये मेटाफॉर्स मेटाफॉर मेटामॉर्फोज हो गया। मेटामॉर्फोज का क्या मतलब है, देखो भाई साहब, इसका मतलब होता है चेंज होना, बदल जाना। जैसे आपने पढ़ा होगा Geography में तीन तरह की रॉक्स होती हैं, इग्नियस होती है, सेडिमेंट्री और मेटामॉर्फिक। तो मेटामॉर्फिक रॉक कैसे बनती है, ये इग्नियस और sedimentary rocks he under the pressure and temperature, pressure और टेम्परेचर के कारण चेंज हो जाती है मेटामॉर्फिक रॉक्स में, चट्टानों में। तो ये मेटामॉर्फ वहीं से वर्ड लिया गया मेटामॉर्फोज्ड। मेटामॉर्फोज्ड का मतलब चेंज हो गया। नागा क्लब किसमें, नागा नेशनल काउंसिल में, इसका नाम चेंज हो गया। और इसकी लीडरशिप किसके पास थी, इसके नेता थे नागा नेशनल काउंसिल के अंगामी जापू फिजो, ये इसके नेता थे इस ग्रुप के, इस काउंसिल के, नागा नेशनल काउंसिल के। तो इसने जब हमारा देश आज़ाद हुआ 15 अगस्त को, उससे पहले 14 अगस्त को पाकिस्तान आज़ाद हो गया। तो 14 अगस्त 1947 को इसने नागालैंड में, नागालैंड में नागा नेशनल काउंसिल थी जो, उसने अपने आप को नागालैंड को इंडिपेंडेंट स्टेट डिक्लेयर कर दिया कि आज़ाद स्टेट हो गए अब हम। और यहाँ पे इसने रेफरेंडम कराया आज़ादी के बाद मई 1951 में, मई 1951 में रेफरेंडम कराया। रेफरेंडम का मतलब होता है लोकमत, यानी कि कोई भी ऐसा इशू होता है उस पर जनता की राय पूछी जाती है, वोट, वोटिंग की जाती है। तो यहाँ पे वोटिंग करवाई गई और वहाँ पे 99.9% लोगों ने नागाज का जो इशू है सपोर्ट किया और वो सॉवरेन नागालैंड की डिमांड कर रहे थे। लेकिन आपको पता उस टाइम, उस टाइम पे सरदार वल्लभ भाई पटेल जी थे, उन्होंने सबको ज़बरदस्ती भी एक साथ लेके आए कि हाँ आपको देंगे आज़ादी अलग से, इतना हमने मेहनत की है। तो इन्होंने सबको एक स्टेट को मिलाया और अलग एक मतलब अपना राष्ट्र एक कंबाइन रखा, यूनियन रखा। तो इनकी डिमांड नहीं सुनी और इनकी इंडिया में ही मिला दिया गया।
लेकिन लोगों ने यहाँ पे डिमांड की थी कि अलग से बनाया जाए इनके लिए स्टेट, तो ये इशू चलता रहा। बाद में यहाँ पे क्या है, इंडियन गवर्नमेंट ने नागालैंड एक अलग से स्टेट बना दिया। पहले अलग से स्टेट नहीं था, यहाँ पे क्या है, ये असम का ही पार्ट था, असम की डिस्ट्रिक्ट थी Naga hills, Naga hills district थी असम की, जो असम कंट्री है, मतलब असम स्टेट है हमारी कंट्री में भाई साहब, ये असम का ही ये पार्ट था नागालैंड, इसे बोलते थे Naga hills, Naga hills district. इसी को बना दिया नागालैंड स्टेट 1963 में। अब नागालैंड बन गया भाई साहब उन्नीस में। कुछ नागा हिल्स का पार्ट लिया असम का और कुछ पार्ट लिया अरुणाचल प्रदेश का पार्ट था, कुछ हिस्सा इसका लिया। अरुणाचल प्रदेश की प्रोविंस थी यहाँ पे, प्रोविंस का मतलब ये स्टेट है जो, इसका कुछ पार्ट लिया और असम का पार्ट लिया नागा हिल्स का, इनको मिला के बना दिया नागालैंड। असम को पहले बोलते थे, इसका नाम था नॉर्थ ईस्ट फ्रंटियर एजेंसी। अस, ये असम को नहीं, सॉरी, अरुणाचल प्रदेश को। अरुणाचल प्रदेश का पहले नाम था क्या, north east frontier agency, NEFA बोलते थे शॉर्टकट में। फिर उसके बाद क्या हुआ, अब ये स्टेट अलग से बन के हो गया तैयार, लेकिन इनकी डिमांड तो अभी भी कम नहीं हुई, क्योंकि नागा, जो नागा नेशनलिस्ट काउंसिल बनी हुई थी ग्रुप, वो तो डिमांड कर रहा था, और एक और ग्रुप बन गया था नागा फेडरल गवर्नमेंट, ये भी एक ग्रुप बन गया था। फिर क्या हुआ, यहाँ पे एक शिलोंग अकॉर्ड हुआ, सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट और यहाँ की एक काउंसिल आई, ये वाले ग्रुप साथ बैठे 1975 में। अब इन्होंने क्या किया, इन्होंने कहा कि भाई साहब इसमें मतलब मीटिंग में, जो मीटिंग हुई जिसका नाम दिया शिलोंग अकॉर्ड, मतलब एक समझौता हुआ, एग्रीमेंट इनके बीच में, गवर्नमेंट के बीच में और एनएनसी और एनएफजी के बीच में। तो इन दोनों ग्रुप ने एग्रीड कर लिया, सहमत हो गए कि हम आर्म्स है जो हथियार है उसको गिव अप कर देंगे, छोड़ देंगे, कि हम यहाँ पे ना आर्म फोर्स को मारेंगे ना किसी को मारेंगे। तो इन्होंने यहाँ पे स्वीकार कर लिया। लेकिन इसी ग्रुप का एक पार्ट था जिसके 140 मेंबर थे, सदस्य थे इसी ग्रुप के, और इनका जो लीडर था इसी के अंदर, नागा नेशनल काउंसिल के अंदर ही लीडर था थुइंगालेंग मुइवा। ये उस टाइम पे चाइना में था जब ये अकॉर्ड हुआ था। इसने मानने से इनकार कर दिया इस अकॉर्ड को, शिलोंग अकॉर्ड को रिफ्यूज कर दिया, एक्सेप्ट करने से, मानने से इनकार कर दिया कि हम नहीं मानेंगे क्योंकि हम तो अलग से नागालैंड, एक अलग से ग्रेटर नागालैंड स्टेट बनाएंगे। इन्होंने नहीं माना। और फिर इसने जो थुइंगालेंग मुइवा लीडर हैं, इसने अलग से एक ग्रुप बना लिया जिसका नाम रखा national socialist council of Nagaland. 1980 में ये बना लिया अलग से। लेकिन क्या हुआ, इनमें भी फिर विवाद हो गए, इस, इस जो ग्रुप बना है इसमें भी झगड़ा हो गया और ये स्प्लिट हो गया अलग से, मतलब इसी के, इसी के दो भागों में बट गया। जैसे आपने पढ़ा होगा भाई साहब, एनसीईआरटी में कांग्रेस जब इंदिरा गांधी जी प्राइम मिनिस्टर थी, इंदिरा गांधी के टाइम में कांग्रेस दो हिस्सों में बट गई थी, दो हिस्सों में। या आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा 1939 में जब नेताजी सुभाष चंद्र बोस बने थे प्रेसिडेंट किसके, कांग्रेस के, लेकिन गांधी जी चाहते थे कि पट्टाभी सीतारमैया बने, लेकिन बन गए थे नेताजी ये सुभाष चंद्र बोस जी। तो लेकिन गांधी जी नाराज ना हो इसके लिए इन्होंने रिजाइन कर दिया और अलग से एक ग्रुप बना लिया, forward group, forward bloc, forward bloc बना लिया, लेकिन विद इन the Congress ही था। तो इसी तरह से इसमें भी भाई साहब स्प्लिट हो गया इस ग्रुप में, दो भागों में बट गया 1988 में। ये national socialist council of Nagaland, एक बन गया एन एस सी एन यानी कि national socialist council of Nagaland I M, और एक बन गया के। ये I am का मतलब है भाई साहब, एम से तो है वो इसाक, मतलब ये थुइंगालेंग मुइवा, जो ऊपर हमने देखा ना ये वाला नाम, जो नाराज थे थुइंगालेंग मुइवा। और एक दूसरे लीडर हैं जिनका नाम है इसाक, ई से है Isak, Isak E I S A C, Isak के लगा लो, के है इसमें, इसाक चिसी शू, ऐसा कुछ नाम है इनका, इसाक चिसी शू। तो ये दो लीडर के नाम पे रखा I am. Isak चिसी सुई से आई लिया, इसाक का आई लिया, और वो थी ये कौन से हैं, थुइंगालेंग मुइवा, इनसे एम लिया। तो ये दो ग्रुप में बढ़ गया। और ये जो हैं N S C N के, इसके लीडर थे कौन थे, S S Khaplang, S S Khaplang, Khaplang, S S Khaplang. तो ये एस एस खापलेंग से केस लिया यहाँ से। तो ये दो लीडर अलग-अलग इन्होंने ग्रुप बना लिए 1988 में। उसके बाद क्या हुआ, 1991 में जो फीजो थे जिन्होंने एन एन सी बनाया था, नागा नेशनल काउंसिल, ये क्या है, इसकी इंपॉर्टेंस घटना शुरू हो गई और बाद में ये भाई साहब मर जाते हैं फीजो इनके लीडर, तो इसकी इंपॉर्टेंस बिल्कुल कम हो गई। अब जो ये है N S C N I M, national socialist council of Nagaland, अब ये पूरा मदर मानी जाती है all insurgencies in the region, मतलब सारे जो इंसर्जेंसी घुसपैठ होती है, सारे जो यहाँ पे रियोट्स कराते हैं, झगड़ा कराते हैं, क्लैशेस कराते हैं, आर्म फोर्सेज है जो हमारी असम राइफल उनके सैनिकों को मार देते हैं, सब अब ये कराती है। अब ये है यहाँ पे नागा ग्रुप को रिप्रेजेंट करने वाली। लेकिन और भी ग्रुप हैं, जैसे ये चल रहा है के, ये भी चल रहा है, और एन एन एस सी भी चल रही है, लेकिन अभी इसकी इतने इंपॉर्टेंस नहीं है, और सारे कई ग्रुप हैं। लेकिन अभी जो मेन लीडर यहाँ पे माने जाते हैं ये माने जाते हैं I am वाले। तो इनकी डिमांड क्या है नागा ग्रुप की, इनकी डिमांड यही है कि अलग से ग्रेटर नागालिम बनाना चाहते हैं, सॉवरेन स्टेटहुड, अलग से, अलग से स्टेट हो इनके लिए। और ये जो नागा इनहेबिटेड एरियाज है उसको एक साथ लेके आना चाहते हैं। नॉर्थ ईस्ट का कुछ एरिया उसको एक एरिया मतलब एक स्टेट रहे, कुछ पार्ट अरुणाचल प्रदेश का, कुछ मणिपुर, कुछ असम और कुछ म्यांमार जो यहाँ पे कंट्री है, तो इसको मिला के ये नागालिम बोलते हैं, अलग से बनाना चाहते हैं।
तो इनकी डिमांड यही है कि एक तो इनके लिए सेपरेट नागा यजाबो हो, यजाबो उनकी भाषा में बोलते हैं संविधान को, कॉन्स्टिट्यूशन को, और अलग से नेशनल फ्लैग हो, नागा नेशनल फ्लैग, ये चाहते हैं ये लोग। लेकिन कुछ पीस इनिशिएटिव स्टार्ट किए हमारी गवर्नमेंट ने कि शांति स्थापित हो, इनकी डिमांड को रोका जाए, अलग से ना बने भाई साहब, क्योंकि भाई साहब ये जब अलग से बनाना चाहते हैं तो ये मणिपुर क्यों चाहेगा, हम ना अलग से बनाना चाहें। कुछ यहाँ पे अलग ट्राइब है वो नहीं चाहती, असम नहीं चाहता, अरुणाचल प्रदेश नहीं चाहता, ये नहीं चाहता, कुछ ग्रुप है यहाँ पे, तो वो क्यों अपने स्टेट का पार्ट देना चाहेंगे, तो ये भी नहीं चाहते। तो कब कब हमने पीस इनिशिएटिव किया हमारी गवर्नमेंट ने, वो देख लेते हैं। जैसे हमने ऊपर ये पढ़ लिया, शिलोंग अकॉर्ड हुआ पहले 1975 में, इसमें जो साइन किया गया कि जो एनएनसी था उसने एग्रीड किया कि हम अपने आर्म हथियार छोड़ देंगे, गिव अप कर देंगे। लेकिन इसके बाद जो क्या है, सेवरल लीडर थे और नेता, उन्होंने उन्होंने रिफ्यूज कर दिया। जैसे जो थुइंगालेंग मुइवा थे उन्होंने इनकार कर दिया, अलग से ग्रुप बना लिया, तो ये एनएनसी स्प्लिट हो गया और इससे अलग ग्रुप बन गई। फिर उसके बाद क्या है, 1997 में सीज फायर एग्रीमेंट हुआ। सीज फायर का मतलब होता है युद्ध विराम, कि जो आप हथियार वगैरह यूज करते हो, क्लैशेस करते हो, उसको रोको। तो जो ये ग्रुप है N S C N I M, जो इसाक मुइवा का ग्रुप है, National Socialist Council of Nagaland, इसने सीज फायर एग्रीमेंट कर लिया, युद्ध विराम समझौता कर लिया गवर्नमेंट के साथ। और उसने कहा कि हम जो इंडियन आर्म फोर्स है यहाँ पे जो तैनात है उस पर हम अटैक नहीं करेंगे, कोई भी रोक देंगे। इसके बदले में इन रिटर्न गवर्नमेंट ने भी कहा कि ठीक है भाई साहब, हम भी कोई काउंटर इंसर्जेंसी ऑफेंसिव ऑपरेशन नहीं चलाएंगे। मतलब गवर्नमेंट भी, सरकार भी चलाती थी ना काउंटर इंसर्जेंसी, मतलब जो यहाँ पे घुसपैठी आते हैं, करते हैं, डिमांड रखते हैं, मारते हैं सैनिकों को, उनको मारने के लिए भी यहाँ पे ऑपरेशन चलाती थी गवर्नमेंट, तो इसको हम नहीं चलाएंगे, गवर्नमेंट ने भी एक्सेप्ट कर लिया। बाद में 2015 में एक फ्रेमवर्क एग्रीमेंट हुआ, एक समझौता हुआ, जिसमें ये गवर्नमेंट ने स्वीकार किया कि हम आपकी जो यूनिक हिस्ट्री है, आपकी कल्चर है, संस्कृति है, और जो भी नागाज की पोजीशन है, जो भी आपके सेंटीमेंट्स, भावनाएं, फीलिंग है, जो आपकी एस्पिरेशन है, आपकी सारी भावनाओं को रिकॉग्नाइज करेंगे और आपकी कल्चर को सपोर्ट करेंगे। ये माना फ्रेमवर्क एग्रीमेंट में। लेकिन रिसेंटली क्या हुआ, स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड किया कि हम जो इंडिजिनस यहाँ पे नागालैंड, जो नागालैंड में इंडिजिनस यानी कि इंडिजिनस का मतलब होता है मूल निवासी, वहाँ के जो लोग रहते हैं उनके लिए एक रजिस्टर तैयार करेंगे, उसमें उसको रजिस्टर करेंगे सारे के नाम। लेकिन जो ये डिसीजन लिया था, ये डिसीजन लिया था अभी होल्ड पे रखा हुआ है, अभी होल्ड पे रखा हुआ है, क्योंकि कुछ यहाँ पे जो प्रेशर ग्रुप हैं वही नागालैंड के, उन्होंने प्रेशराइज किया कि हम इसको नहीं मानेंगे, तो जो स्टेट गवर्नमेंट है नागालैंड की उसने अभी होल्ड पे रखा हुआ, रजिस्टर तैयार नहीं किया हुआ है। अब इश्यू क्या है, परेशानी क्या है भाई साहब? परेशानी ये है 2015 में एग्रीमेंट हुआ, गवर्नमेंट ने एग्रीमेंट किया इनके साथ, इन्होंने एग्रीमेंट किया, लेकिन ये एग्रीमेंट था तो इंक्लूसिव कि जो जितने भी नागा ग्रुप हैं, जितनी भी ट्राइब हैं, सबके हम कल्चर को बचाएंगे और इन्हें प्रमोट करेंगे, डेवलपमेंट लाएंगे, आपके लिए सुविधाएं देंगे यहाँ पे फैसिलिटी।
लेकिन कुछ ग्रुप हैं यहाँ पे जियोपॉलिटिकल लाइंस पे और कुछ ट्राइबल्स ग्रुप हैं नागाज के ही, वो क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट पे सस्पिशन करते हैं, संदेह करते हैं कि क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट यहाँ पे हमें डिवीजन करना चाहती है और हमें एक्सप्लॉइट करना चाहती है। तो ये एग्रीमेंट अभी ठंडे बस्ते में पड़ा है, अभी लागू नहीं हुआ है। कुछ यहाँ पे जो इंटीग्रेशन का इशू है वो भी है, क्योंकि ये क्या है जो नागा इनहेबिटेड एरियाज हैं, मतलब जहाँ पे नागा ग्रुप के लोग रहते हैं मणिपुर, असम, अरुणाचल प्रदेश में, वो ग्रेटर नागालैंड की डिमांड करते हैं। लेकिन जो क्या है डिफरेंट अफेक्टेड स्टेट्स हैं जैसे असम, नागा, असम, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश और जो म्यांमार है, ये क्यों देना चाहेगा अपना एरिया, क्यों देना चाहेंगे, वो भी यहाँ पे विरोध करते हैं, अपोज करते हैं। नेक्स्ट इशू क्या है, नेक्स्ट ये है मेजर हिंड्रेंस। तो ये है, मतलब हिंड्रेंस का मतलब होता है बाधा, road block. Major road block ये है कि भाई साहब देखो एक ग्रुप तो है नहीं, ये एन एस सी एन बोलता है अपने आप को मेजर ग्रुप के, मैं डिसाइड करूंगा नागा के लिए ग्रेटर नागालैंड। लेकिन और भी बहुत सारे ग्रुप हैं यहाँ पे, जैसे एन एस सी एन का ही है, के वाला ग्रुप, खापलैंग वाला ग्रुप, और आपका जैसे एन एन सी भी अभी चल रही है, और भी बहुत सारे ग्रुप हैं। तो एक ग्रुप मान जाते तो दूसरे ग्रुप नहीं मानते। मतलब जैसे मान लो इसने एग्री कर लिया स्टेट गवर्नमेंट के साथ या सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ, N S C N I M ने, इसने मान लिया ठीक है हम पीस अकॉर्ड करेंगे, कोई घुसपैठिया नहीं करेंगे, कोई यहाँ पे आर्म फोर्स को नहीं मानेंगे, इस ग्रुप में मान लिया I am वाले ने, लेकिन दूसरे ग्रुप तैयार नहीं होते, तीसरे ग्रुप ने मान लिया तो वो चौथा नहीं होता। कुछ इस तरह की सिचुएशन है, जैसे आपने शादी में देखा होगा ना, शादी जब होती है मैरिज, एक तरफ दूल्हे का भाई साहब मामा बिगड़ गया, मामा परेशान है, कुछ ड्रिंक करके पड़ा है, वो नहीं मान रहा है किसी पे, उसको मना रहे हैं लोग। अब मामा माना तो दूसरी तरफ फूफा बिगड़ गया, भाई साहब फूफा को मनाओ। अब फूफा माना तो फिर लड़के का जीजा, जीजा परेशान, वो बिगड़ गया, उसको मनाओ, वो रूठ गया। इसी तरह से सिचुएशन चलती रहती है। एक ग्रुप नहीं है तो मतलब एक ग्रुप नहीं मान रहा, दूसरा ग्रुप मान रहा है तो तीसरा नहीं मान रहा, इसी तरह की सिचुएशन चलती रहती है। क्योंकि एक ग्रुप तो नहीं है, बहुत सारे ग्रुप बोलते हैं कि हम नागाज को रिप्रेजेंट करते हैं, हम असली नागाज को रिप्रेजेंट करते हैं, हम चाहते हैं ग्रेटर नागालैंड बनाना। तो अलग अलग डिफरेंट ग्रुप हैं, अलग अलग बातें हैं इनकी। अब वे फॉरवर्ड में क्या हो सकता है कि सॉल्यूशन क्या हो सकता है इसका? सॉल्यूशन हो सकता है, देखो सेंट्रल गवर्नमेंट को नेगोशिएट करना चाहिए सारे ग्रुप को साथ, सारे जितने भी जीजा फूफा मामा जितने भी हैं सबको बुलाओ एक साथ, सारे ग्रुप को एक साथ बुलाओ और लॉन्ग लास्टिंग पीस के लिए, शांति के लिए सारे इंसर्जेंट ग्रुप हैं एक साथ बैठाओ और बातें करो और इनसे कहो भाई साहब आपकी जो कल्चर, हिस्ट्री और टेरिटोरियल एक्सटेंट है सबको हम कंसीडर करेंगे, आपको पहचान देंगे, आपका डेवलपमेंट करेंगे। एक ऐसा अरेंजमेंट होना चाहिए कि सोशल और पॉलिटिकल हार्मनी करो, इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी लाओ, यहाँ पे प्रोटेक्शन करो सारे यहाँ की जो लाइफ और प्रॉपर्टी है, जो सिटीजन है स्टेट के और ट्राइब है उनको पहचान दो, उनके डेवलपमेंट लाओ, एजुकेशन दो उन्हें, इनको पहचान दो, एक तरह से कल्चर को इनको बढ़ावा दो, ताकि इन्हें ये ना लगे कि हम अलग से ग्रुप पड़े हुए हैं, हमारे डेवलपमेंट के लिए सरकार ने कुछ नहीं किया। क्योंकि देखो भाई साहब इश्यू तो तभी अराइज होते हैं, कोई कोई भी कम्युनिटी है तभी तो उसे मतलब ठेस पहुंचती है जब उसका डेवलपमेंट के लिए कुछ ना किया हो गवर्नमेंट ने, तो इनके डेवलपमेंट करो। अनदर वे क्या हो सकता है कि जो क्या है पावर को डिसेंट्रलाइज करो। डिसेंट्रलाइज का मतलब है विकेंद्रीकरण, कि ऐसा ना हो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जैसे पावर है वो डिसाइड करे इनके बारे में ना। जो यहाँ पे ट्राइबल हेड्स हैं, कुछ यहाँ पे ट्राइबल ग्रुप के हेड हैं, जैसे यहाँ पे भी पंचायत बनाओ, पंचायती राज सिस्टम जैसे है उसको प्रमोट करो, और यहाँ पे जो सेंट्रलाइजेशन को मिनिमम रखो, सेंट्रलाइजेशन रखो कि सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट डिसाइड करे इनके बारे में, इनको ही पावर दो। यहाँ पे इलेक्शन कराओ छोटे छोटे एरियाज में, विलेज एरियाज में हेड बनाओ उनके ट्राइबल हेड, और उन्हें पावर दो, वो अपने लिए क्या है गवर्नमेंट्स करें। और यहाँ पे जो डेवलपमेंट करना, पानी की फैसिलिटी या स्कूल बनाना है या रोड बनाना है, रेलवे बनानी है, वो डिसीजन लें यहाँ लोकल लेवल पे, उनको डेवलपमेंट प्रोजेक्ट का डिसीजन लेने दो। यानी कि छोटे लेवल पे जो नागा इनहेबिटेड एरियाज हैं उनको ग्रेटर ऑटोनॉमी दो, स्वतंत्रता दो, अपने कानून वगैरह खुद बनाएं अपने लेवल पे, छोटे लेवल के लिए वो। तो इनके लिए अपना सेपरेट बजट भी दो इनके लिए अलोकेशन, मतलब बजट में भी सेपरेट इनके लिए पैसा अलोकेट करो कि इनके डेवलपमेंट के लिए इनकी कल्चर को डेवलप किया जा सके और जितने भी इनके डेवलपमेंटल इशू हैं उनको सुलझाया जा सके। नेक्स्ट क्या हो सकता है, नेक्स्ट इशू तो यही है, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट को एक ये सोचना चाहिए अपने माइंड में कि भाई साहब पूरे वर्ल्ड में जितने भी ऐसे इंसर्जेंसीज ग्रुप हैं, आर्म इंसर्जेंसीज होती है, वो देखो ना तो गवर्नमेंट की जीत हुई है ना इन इंसर्जेंसी ग्रुप की जीत हुई है, यानी कि गवर्नमेंट की ना तो टोटल विक्ट्री हुई है और ना ही कॉम्प्रिहेंसिव डिफीट, ना हार हुई है, ना इनकी इंसर्जेंसीज की। ये चलते ही रहते हैं, मतलब चलते ही रहते हैं किसी भी इशू पे। तो क्या होना चाहिए कि ग्रे जोन में रहते हैं ये, ग्रे जोन में, ग्रे जोन का मतलब है कंप्रोमाइज, मतलब सुलह। तो सेंट्रल गवर्नमेंट को इसमें माइंड में रखते हुए ऐसा डिसीजन लेना चाहिए कि सुलह करनी चाहिए भाई साहब। तो ये सारे डिसीजन ऊपर लिए जा सकते हैं, इनकी कल्चर डेवलपमेंटल इशू को रिजॉल्व करो, सुलझाओ, तब इसका इशू कोई मतलब रिजॉल्यूशन हो सकता है, सॉल्यूशन हो सकता है, हल हो सकता है इसका। तो इसमें बस यही था लेक्चर में।